पुरुष सरदार पटेल जी के जीवन का क्षण क्षण भारत में एक राष्ट्र का भाव जागृत करने में समर्पित रहा। उनके विचारों को अपने भाव देने आ रहे हैं हरियाणा से पुरंजय गांधी।
आप सबको मेरा नमस्कार। मेरा नाम पुरंजय गांधी है, मैं पानीपत हरियाणा का रहने वाला हूँ। आज हम गौरव के साथ जिस भूमि पर खड़े होकर यह बोलते हैं कि हम भारतीय हैं, दरअसल इस समय को लान में अनेक महापुरुषों ने अपने संघर्ष और समझदारी का योगदान दिया है। उन्हीं में से एक थे भारत के लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनके जन्मोत्सव को हमारे देश में राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पाँच सौ पैंसठ रियासतों का एकीकरण किया। यह एक कठिन कार्य था, लेकिन उन्होंने इस कार्य को संभव कर दिखाया। सरदार वल्लभ भाई पटेल का योगदान अनेक क्षेत्रों में पाया जाता है, जैसे सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण, कमला नेहरू अस्पताल की रूपरेखा आदि कार्यों में उनका स्मरण किया जाएगा। आज हम सब यह बात जानते हैं कि विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा भारत में पाई जाती है, जिसका नाम स्टैचू ऑफ यूनिटी है। इस प्रतिमा का उद्घाटन हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 31 अक्टूबर 2018 को किया। यह प्रतिमा सरदार वल्लभ भाई पटेल के उत्कृष्ट व्यक्तित्व की याद में बनाई गई है, जिन्होंने अपना पूरा जीवन भारत को एकजुट करने में लगा दिया। यह प्रतिमा सरदार जी के आदर्शों और विचारों का प्रतीक है। यह प्रतिमा आने वाली पीढ़ियों को संयम, एकता एवं सही राह पर चलने का संदेश देती है। सरदार वल्लभ भाई पटेल हमेशा कहते थे, भारत एक अच्छा उत्पादक हो, इस देश में कोई अन्न के लिए भूखा ना रहे। आज हमारी एकता उन्हीं महापुरुषों की वजह से मजबूत है जिन्होंने भारत को एकजुट करने में संघर्ष और समझदारी का योगदान दिया। हम सब यह बात जानते हैं कि एकता निर्बल व्यक्ति को भी बलवान बना देती है। भारत एक विकासशील देश है और अगर हम ऐसे ही एकता के साथ कदम बढ़ाते रहे तो वह दिन दूर नहीं जब हम विकासशील देश की श्रेणी से विकसित देश की श्रेणी में जल्दी आ जाएंगे। 15 दिसंबर 1950 को सरदार जी का देहांत हो गया। मरणोपरांत उन्हें भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अंत में मैं दो पंक्तियां सरदार जी को समर्पित करना चाहूँगा। एक दिया उनके भी नाम का जला दो पूजा की थाली में, एक दिया उनके भी नाम का जला दो पूजा की थाली में, जिनकी सांसें थम गई भारत माँ की रखवाली में, जिनकी सांसें थम गई भारत माँ की रखवा रखवाली में। जय हिंद, धन्यवाद।
धन्यवाद पुरंजय गांधी। अगली प्रतिभागी हैं वी प्रतीक्षा, जो तमिलनाडु से हैं, जो तमिल में।